जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है। अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि माँ लक्ष्मी की कृपा के वो कौन-कौन से तीन संकेत हैं, वो कौन-कौन से तीन काम हैं जिन्हें हम जानकर माँ लक्ष्मी की कृपा पा सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात क्लियर कर दूं कि हर एक व्यक्ति पर, इस दुनिया के हर एक शख्स पर माँ लक्ष्मी की कृपा जरूर है, किसी पर कम किसी पर ज़्यादा। और देखने का नज़रिया भी एक बहुत बड़ा इसमें हमारा एंगल होता है कि हम किस तरह से चीज़ों को देखते हैं। तो हम उन तीनों मुद्दों पर बात करेंगे। और उससे पहले एक निवेदन है कि अगर अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ही कर लें, और वीडियो को अगर अच्छा लगे तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप मुझसे व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर बात कर सकते हैं। सबसे पहला संकेत या सबसे पहली बात कि घर में जो भी अनुपयोगी चीज़ें हो, जो जिसे हम कबाड़ कहते हैं, जिसे हम अनुपयोगी चीज़ें कहते हैं, जिसे हम वेस्टेज कहते हैं, जो भी खराब चीज़ें हैं, उन सभी को पहली दृष्टियांत या पहले प्रभाव से आप उन्हें जल्द से जल्द घर से बाहर कर दें, उनका निपटारा कर दें। या तो उन्हें घर से किसी दूर अन्य जगह पर रख दें या उस कबाड़ को बेच दें। जितना आप साफ सुथरा और स्वच्छता रखेंगे तो माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर होगी। ये पहला बेसिक सा, सा कॉन्सेप्ट है और ये रियल है। मैंने कई सारे जातकों के साथ ये अनुभव किया है और ये कहिए कि घर में बहुत सी अनुपयोगी चीज़ें होती है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है कि जितना घर खाली खाली आप रखेंगे, जितनी कम चीज़ें रखेंगे जो उपयोगी हैं जीवन के लिए वो रखें, बाकी अनुपयोगी चीज़ों को आप ना रखें। पहला सबसे मुख्य साइन है, मैं पहला संकेत है कि इस चीज़ को ना करने से माँ लक्ष्मी की कृपा होती है। दूसरा संकेत है जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि हम समय से ज़्यादा और समय से भी ज़्यादा, समय जो चल रहा है उसके अकॉर्डिंग भी और समय से ज़्यादा जो खर्च हम कर रहे हैं उस खर्च पे भी लगाम हमको लगाना चाहिए। हमें चीज़ों को ऑब्जर्वेशन करना चाहिए, हम हमारे हिसाब से हमारे तरीके से चीज़ों को हमें ख़त्म करना चाहिए, लेकिन लोगों को देख कर करना चाहिए कि इन्होंने ऐसा किया तो हम भी ऐसा किए करेंगे या ये चीज़ें करेंगे, क्योंकि कर्ज हो जाता है, कर्ज के बाद फिर कई सारी परेशानियां हम पर शुरू हो जाती है। तो सबसे बेसिक सा कॉन्सेप्ट है कि जितना धन हो हमारे पास उसी में जो भी कार्यक्रम या जो भी चीज़ें हमें सिद्ध करनी है वो प्रयास करें, और वो सबसे आसान तरीका है। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। तीसरी और महत्वपूर्ण बात है महिलाओं का सम्मान। आप महिलाओं का सम्मान करेंगे तो माँ लक्ष्मी की कृपा पर हमेशा रहेगी, कभी भी धन का अभाव नहीं है। इसमें महिलाएं भी शामिल है और मैं हमेशा ये बात कहता हूँ कि वो शक्ति है, स्वरूप है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। जय श्री।